हेलो दोस्तों, Power Plant Guide में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे cfbc boiler क्या होता है, क्यों इसे circulating fluidized bed combustion boiler कहा जाता है। इस डायग्राम की मदद से हम लोग ये देखेंगे कि इस cfbc boiler में कौन-कौन से इक्विपमेंट लगा होता है और इसका क्या वर्क होता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो circulating fluidized bed combustion boiler ये एक तरह का बेड कंबशन boiler होता है जिसमें जब हम कोयले को boiler में फिट करते हैं तो उसका कंबशन बेड में ही होता है और जिस कोयले का कंबशन पूरी तरह नहीं हो पाता है तो इस जगह पर एक साइक्लोन सेपरेटर लगा होता है जिसकी मदद से जो अनबर्न्ड कोल पार्टिकल बच गए हैं वो इसकी मदद से इस रिटर्न लेग में आते हैं और यहाँ से फिर से इस अनबर्न्ड कोल पार्टिकल का सर्कुलेशन होता है। इस boiler में हम लोग कुछ बेड मटेरियल को फिल करते हैं जिसका कंटिन्यूअस फ्लूडाइजेशन होता है। इसी कारण से इस boiler को circulating fluidized bed combustion boiler कहा जाता है, शॉर्ट में cfbc boiler कहा जाता है। किसी भी boiler में स्टीम को जनरेट करने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें पहला जो है वो कोल, दूसरा जो है वो वाटर, तीसरा जो है वो एयर होता है। तो कोल का हम लोग अरेंजमेंट देख लेते हैं। तो कोयले के लिए एक बंकर होता है जिसके थ्रू डीसीएफ जुड़ा होता है और इसी डीसीएफ के थ्रू हम लोग boiler में बेड के ऊपर से ओवर फीडिंग करते हैं। और जब इस कोल का कंबशन होता है तो जो फ्लू गैस जनरेट होते हैं वो इस पाथ को फॉलो करते हुए final super heater, primary super heater, economiser, APH, ESP, ID और चिमनी के थ्रू एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिए जाते हैं। इस boiler में वाटर के लिए एक बीएफपी होता है जिसके थ्रू हम लोग लो प्रेशर वाटर को हाई प्रेशराइज करके boiler को फिट करते हैं। बीएफपी एक तरह का मल्टी स्टेज सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है। जब बीएफपी से वाटर आता है तो ये सबसे पहले इकोनोमाइजर में जाता है। इकोनोमाइजर में हीट होने के बाद ये फिर ड्रम में जाता है। ड्रम के बाद ये फर्नेस के वाटर वाल में आता है, जहाँ पर ये हीट होने के बाद हल्का होता है और हल्का होने के बाद फिर से ये ड्रम में जाता है। ड्रम में ये सेपरेट होने के बाद फिर राइजर के थ्रू ये प्राइमरी सुपर हीटर में जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक अरेंजमेंट लगा होता है जिसको हम लोग विंग वाल सुपर हीटर या सेकेंडरी सुपर हीटर कहते हैं, वो यहाँ आता है और फिर यहाँ से आउटलेट होकर फिर फाइनल सुपर हीटर में आता है, जहाँ पर ये कांस्टेंट प्रेशर पे सुपर हीट होता है और फिर इसके बाद हम लोग टरबाइन में भेज देते हैं। अगर एयर की बात करें तो इसमें एक प्राइमरी एयर फैन होता है जिसको हम लोग पीए फैन बोलते हैं। इसका काम होता है कि ये फर्नेस में बेड मटेरियल दिया जाता है, उसके फ्लूइडाइजेशन के लिए इसका यूज किया जाता है। इसको फर्नेस में भेजने से पहले एपीएच में भेजा जाता है ताकि ये ड्राई हो सके और फिर इसके बाद इसको विंड बॉक्स में भेज दिया जाता है, जहाँ पे बहुत सारे नोजल लगे होते हैं और इसी नोजल के थ्रू ये बेड मटेरियल को फ्लूडाइज करते हैं। यहाँ पे लगभग एयर की वेलोसिटी 4.5 मीटर पर सेकेंड होता है। कोल के कंबशन के लिए एक सेकेंडरी एयर फैन लगा होता है, जिसको हम लोग एस ए फैन बोलते हैं। ये भी APH में जाता है और ड्राई होने के बाद फर्नेस के फ्रंट और रियर से जुड़ा होता है, जो कंबशन के मदद के लिए सपोर्ट करता है और एक्सेस एयर प्रोवाइड करता है। कंबशन में पीए एयर 50% यूज होता है और एसए एयर भी 50% यूज किया जाता है। इस boiler में डब्ल्यू एस बी बोलकर एक ब्लोअर होता है, जिसको हम लोग वाल्सी ब्लोअर, कहीं कहीं पर इसको जेसिल ब्लोअर या लूप ब्लोअर भी कहा जाता है। इसका काम होता है कि इस boiler में जो साइक्लोन सेपरेटर लगे होते हैं तो नीचे में एक रिटर्न लेग होता है, जहां पर इस एयर का यूज हाई प्रेशराइज में किया जाता है। इसका काम होता है यहाँ पे जो भी अनबर्न्ड सॉलिड पार्टिकल आते हैं उसको फ्लूडाइज करके फिर से फर्नेस में रिसाइकिल के लिए भेजता है, ताकि वहाँ पे उसका पूरी तरह से कंबशन हो पाए। इस साइक्लोन सेपरेटर को इस CFBC boiler का हार्ट कहा जाता है। इसके बिना इस boiler को CFBC नहीं कह सकते हैं। इसी अरेंजमेंट के कारण ही चूँकि यहाँ पे अनबर्न्ड सॉलिड पार्टिकल का सर्कुलेशन होता है, इसीलिए इसको circulating fluidized bed combustion boiler कहा जाता है। यहाँ पर एक वोर्टेक्स फाइंडर होता है। जैसे ही फ्लू गैस यहाँ से पास होते हैं तो एक तरह का साइक्लोन क्रिएट होता है और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण जो भी हेवी पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे आ जाते हैं और जो फ्लू गैस होता है वो सेकेंड पाथ में चले जाते हैं। अब जो भी एयर फर्नेस में आता है तो उसको स्केप करने के लिए एक आईडी फैन लगा होता है, जो सभी फ्लू गैसेस को सक करके वो चिमनी के थ्रू एटमॉस्फेयर में उसको रिलीज कर देता है। फर्नेस में जो भी बैड ऐश रेडी होते हैं तो उसको बाहर निकालने के लिए बैड ऐश कूलर का अरेंजमेंट किया रहता है। यहाँ पे जो बैड ऐश आते हैं इसको एयर के द्वारा कूल करके साइलो में भेज दिया जाता है। ये कूलर कई टाइप के होते हैं, कहीं पर ये एयर के द्वारा ठंडा होता है तो कहीं पे वाटर के द्वारा ठंडा होता है। जहाँ पे वाटर के द्वारा ठंडा होता है उसको हम लोग स्टीपर कूलर बोलते हैं। जब फ्लू गैस APH के थ्रू आता है तो यहाँ पे भी कुछ फ्लाई ऐश का कलेक्शन हो जाता है। इसको भी हम लोग ऐश हैंडलिंग के मदद से इसको साइलो भेज देते हैं। ESP के नीचे भी बहुत सारे हॉपर लगे होते हैं जो डस्ट को कलेक्ट करते हैं। फ्लाई ऐश कन्वेइंग सिस्टम के मदद से हम लोग इसको साइलो भेज देते हैं। अब इस boiler के कुछ फ़ायदे की बात कर लेते हैं। तो इस boiler में जो भी कंबशन इफिशिएंसी होती है वो ग्रेटर देन 98% होता है। इस boiler में जो LOI loss of ignition होता है वो बहुत ही मिनिमम होता है। इसकी इफिशिएंसी की बात की जाए तो इसकी इफिशिएंसी 85% से भी ज़्यादा होती है। इस boiler में लो नॉक्स जनरेशन होता है और इस boiler में जो सॉक्स होते हैं उसको ईजिली हम लोग CaCO3 मिलाकर इसको मिनिमाइज कर सकते हैं। इस boiler में जनरली तीन सुपर हीटर होते हैं।
जिसमें पहला जो है वो प्राइमरी सुपर हीटर, दूसरा जो है वो सेकेंडरी सुपर हीटर या विंग वाल सुपर हीटर कहा जाता है और तीसरे को फाइनल सुपर हीटर कहा जाता है। विंग वाल के इनलेट और आउटलेट में एयर टेम्परेचर की लाइन जुड़ी होती है, जिसके द्वारा हम लोग टेम्परेचर को एज पर रिक्वायरमेंट डिक्रीज कर सकते हैं। वहाँ पे जनरली बीएफपी डिस्चार्ज का वाटर जो होता है स्प्रे किया जाता है। तो I hope कि CFBC का बेसिक फंडा आपका क्लियर हो गया होगा। वीडियो सीरीज के माध्यम से हम लोग सभी Parts का डिटेल में डिस्कशन करेंगे। अगर ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस चैनल पे आने वाला इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो आपको मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।